मानिनी अद्यक्ष मोदे जी, सबसे पहले तो मैं आपने समय दिया, आपको बहुत धन्यवाद देती हूँ और धन्यवाद देती हूँ, आज सदन को भी मैं नमन करती हूँ, क्योंकि सदन में पहली बार आई हूँ सदन को भी नमन करती हूँ और धन्यवाद देती हूँ हमारे देश के पधान मंतरी मानेनी मोदी जी को मानेनी हमारे अमिस सहाजी को जिन्होंने ये अफशर दिया और धन्यवाद देती हूँ अपनी छेतर की भिंड और दतिया लोकसवाचेतर की जनता जनादर को जुन्होंने मुझे अपनी चोकिदारी का अफसर किया अफसर दिया और उस नाते आज मैं वहाँ अपने चेतर की समस्या बोल पा रहे हूँ मानिय अध्यक्स मौदे जी मैं आपके माध्यम से बताना चाहती हूँ कि मेरे लोकसवाचेतर भिंड और दतिया में दो महने पहले सरकारी केंदरों पर जो खरीदी हुई थी किसानों की उसमें गहूं भी है, सर्सों भी है चावल भी है तो आज दो से ढ़ाई मैंने होने आए लेकिन आज तक किसानों के खाते में उनका पैसा नहीं पहुचा और वो पैसा 25 लाक भी हो सकता है 50 लाक भी हो सकता है ऐसी इसिती में हमारे छेतर के किसान उनके घरों में साधी भी है बेटी की बेटों को पढ़ाई के लिए भी उन्होंने कही अन्ने जगाई पहुचाना है तो एसी उन्हें तमाम तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है मैं मानीने अद्धिक्ष मोद है आपके माध्यम से कहना चाऊंगी कि किसी भी तरह मेरे छेतर के किसानों के खाते में पैसे पहुंचे जिसे उनके अन्यकाम जो रोके हुए वो फून हो आपने उसर दिया बहुत बहुत धन्यवाद